नमस्कार, मैं हूं प्रतीक और आप देख रहे हैं Janta Show. सांभर झील, राजस्थान में स्थित सांभर झील में पिछले 10 दिनों में छोटे बड़े 18,000 पक्षियों की रहस्यमय मौत हो गई है। आखिर क्या कारण है पक्षियों की इन रहस्यमय मौतों का? जी हाँ, इसका सटीक जवाब किसी के पास भी नहीं है। कुछ विशेषज्ञों का ये मानना है कि इसका कारण है Avian botulism. Avian botulism ये एक पैरासिटिक और फेटल डिजीज़ है जो कि टॉक्सिन्स को निगलने की वजह से होता है। चिंता का विषय ये है कि ये सिलसिला थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। कुछ विशेषज्ञों का ये भी मानना है कि ये सिर्फ बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं बल्कि इसका कारण नमक भी है। जी हाँ, पिछले कुछ सालों में Sambhar Lake में पानी की कमी की वजह से नमक की मात्रा बढ़ गई थी और इस साल जब मानसून में ज़्यादा बारिश हुई तो ये नमक जब पानी में मिला तो पानी जहरीला हो गया है। फिलहाल जब तक कोई नतीजा सामने नहीं आता है तब तक मृत पक्षियों का कंकाल दफनाया जा रहा है। हमें जल्द ही इसका कोई समाधान ढूंढना होगा क्योंकि सितंबर से लेकर फरवरी तक प्रवासी पक्षियों का यहाँ आगमन होता है। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या हम इंसानों पर भी इस स्थिति का असर पड़ेगा? तो हम कहेंगे नहीं। जब तक हम इंसान इन संक्रमित पशु या पक्षियों का के मीट का सेवन नहीं करते हैं तब तक हमें इन इसका कोई असर नहीं होगा। National Institute of High Security and Animal Disease ने इस स्थिति को बर्ड फ्लू करार नहीं दिया है और जितने भी सफाई कर्मचारी इन मृत पक्षियों को दफनाने का काम कर रहे हैं उनको ग्लव्स और मास्क पहनने की सलाह दी गई है। तो आप देख रहे हैं कि किस प्रकार धीरे धीरे ग्लोबल वार्मिंग का असर हम हमारे जल जीवन और नदियों पर पड़ रहा है। तो अब वक्त आ गया है कि हम अपने पर्यावरण के लिए सख्त कदम उठाएं।